भैया तीन दिन बड़े ख़राब थे, देखो आज भी माल ख़राब रहा, जबकि सारा एशिया चढ़ा हुआ था पर हमारे बाजार गिरे हुए थे। पूरा यूरोप चढ़ा हुआ, पूरा अमेरिका चढ़ा हुआ, हमारे बाजार गिरे हुए थे। इस वक्त सारा दिन मेरे कानों में एक ही गाना बजता रहा, मुझे लगा ऑपरेटर चीख चीख के गाना गा रहा है, बचना और रिटेलर लो मैं आ गया, लूट लूंगा तुमको, कूट दूंगा तुमको, बचना जरा तुम मेरे वार से जरा, हे हो भैया ऐसे सारा दिन कान में गाना बजता रहा कि ऑपरेटर गाने गा रहा है कि भैया बचना है रिटेलों रिटेलरों में आ गया। तो सारा दिन साला हमें कूटेगा मारेगा। मैं तो बड़ी मुश्किल से अपने को आज भी सही सलामत निकाल लिया है। दो दिन बड़े दिक्कत के हैं, मैं तो पूरी तैयारी से चल रहा हूँ प्रभु के। इसके बारे में डिटेल में मैंने वीडियो में डिस्कस किया है, आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, कई सारी खास खास बातें बताई हैं जो मेरी फीलिंग है। बाकी मैं नॉस्ट्राडामस नहीं, गलत भी हो सकता हूँ। आपको क्या लग रहा है इन दो दिनों में बाजार में क्या होगा, नीचे या ऊपर? अपने विचार कमेंट में ज़रूर लिखो डार्लिंग, मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ।
शेयर बाजार बहुत ही खतरनाक जगह है। यहाँ एक भूल ही फाइनेंशियल तबाही के लिए काफ़ी है। मैं केवल एजुकेशनल वीडियोस ही बनाता हूँ, मैं कोई बाय सेल recommendation नहीं देता हूँ। चर्चा किए गए स्टॉक उदाहरण के लिए हैं और खरीदने या बेचने की कोई recommendation नहीं है। मेरा ये मानना है कि शेयर बाजार में निवेश किसी के कहने पर नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने रिस्क एपेटाइट और जानकारी के हिसाब से करना चाहिए। सदा याद रखें, जिसने ली टिप उसकी हुई डिप।
शेयर बाजार में निवेश जोखिमों के अधीन है। निवेश करने से पहले सभी संबंधित दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें। हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show MKJ talks for investment in Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप भैया? <laughs> खतरे के सिर्फ दो दिन बचे हैं, कल और परसों को हल्के में नहीं लेना चाहिए। सबसे बड़ा कारण यह है कि पहली दफ़ा निफ्टी बैंक की मंथली एक्सपायरी वेडनेसडे को होगी, तो अब ऑपरेटर को दो दिन मिल गए खेलने के। अब कल ऑपरेटर बैंकिंग स्टॉक में पंगा कर सकता है और परसों उसका रिवर्स कर सकता है। तो अब ये दो दिन बड़े खतरनाक है, इसमें कुछ भी हो सकता है। तो बड़े शांति के साथ कहते हैं ना, जय माता की, जय माता की करता जा, पौड़ी पौड़ी चढ़ता जा, जय माता की करता जा। तो अब हमें पौड़ी पौड़ी चलना है और जय माता की करना है ताकि हम इस भव सागर से निकल पाए। ये दो दिन बहुत ही खतरनाक, बहुत ही भयंकर, बहुत ही डेंजरस साबित हो सकते हैं। तो मैंने तो दोनों तरफ की तैयारी कर ली है, गिरेगा तो क्या करेगा, बढ़ना है तो क्या करेगा, दोनों तरफ के लिए तैयार हैं। प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से, आपकी शुभकामनाओं से आज का दिन भी मस्त बीता।
तो अब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं भैया क्या चल रहा है। हमारे बाज़ारों में तो आज मूड माहौल जो है मोटा मोटा ठीक था। अब मैं अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों का पहले चर्चा कर लेता हूँ, लेकिन अब आज, कल और परसों आप ये मत मान के चलिए हमारे बाज़ार अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों को रेप्लिकेट करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। हमारे बाज़ार अपनी पोजीशनों के हिसाब से चलेंगे। जाने मन समझ के रहना, बहुत खतरनाक दिन है। आज हमारे सारे एशियाई बाज़ार हरियाली में बंद हुए, एकमात्र ऑस्ट्रेलिया था जो 0.41% गिरकर बंद हुआ। अब मैं चलता हूँ यूरोप की तरफ, तो भाई साहब पूरा मस्त मौला यूरोप है, एक भी बाज़ार नहीं है जो लाल हो, सारे हरे हैं और अच्छे हरे हैं। सबसे ज़्यादा तेज जर्मनी है 0.72। अब मैं चलता हूँ आपका अमेरिका, तो अमेरिका में ब्राज़ील का बोस्पा फ्लैट है, ना के बराबर गिरा हुआ है, एक पॉइंट गिरा हुआ है, 0.01% ना ही गिरा हुआ है। नैस्डैक हो, एस एन पी 500 हो, डाउ जोन्स हो, स्मॉल कैप हो, सब हल्की फुल्की हरियाली में। और कनाडा भी हल्की फुल्की, हल्की फुल्की मतलब चौथाई प्रतिशत के लपेटे में, उससे हल्के फुल्के ऊपर ही है। अब मैं बात करता हूं आपसे भारतीय बाज़ारों में गिफ्ट निफ्टी की क्या पोजीशन है, क्योंकि भारतीय बाज़ार में गिफ्ट निफ्टी को इस वक्त मैं इसलिए बताना चाह रहा हूँ, हमारे बाज़ार गिरकर बंद हुए ऑस्ट्रेलियाई बाज़ारों की तरह, और हमारा जो गिफ्ट निफ्टी है जहां हमारे बाज़ार क्लोज हुए उससे तो ऊपर ट्रेड हो रहा है, पर अभी भी साढ़े उन्नीस पॉइंट गिरकर ट्रेड हो रहा है। तो हमारे बाज़ारों में खतरे के बादल कहीं नहीं छटे हैं। आज सारा दिन हमारा बाज़ार ना लाल में ट्रेड करता रहा, मेरे ख्याल एक बार भी हरे में नहीं आया। डिटेल में जानकारी लेते हैं, एक नज़र पहले उसी पे मार लेते हैं। देखो कल बाज़ार बंद हुआ बाईस हज़ार छियानवे और आज पीक बनाया बाईस हज़ार तिहत्तर का, तो इसका मतलब हमारा बाज़ार सारा दिन लाल रहा। खुला ही इक्कीस हज़ार नौ सौ सैंतालीस पर था, उससे ऊपर बंद हुआ बाईस हज़ार चार पर। खुलते ही भाग गया था और बाईस हज़ार तिहत्तर का शुरू में ही पीक बनाया था और इस पीक को यहाँ भी टेस्ट करने की कोशिश की थी। फिर गिरा, थोड़ा ऊपर गया, फिर लास्ट में बहुत ज़्यादा गिरा, बॉटम लास्ट के क्षणों में इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास के नीचे बनाया। और ये कहिए भगवान का शुक्र है बाईस हज़ार के ऊपर क्लोजिंग दी है, पर ये एक बस दिखाने की क्लोजिंग है। ये बाईस हज़ार के जस्ट ऊपर की क्लोजिंग मेरे मन में भय पैदा कर रही है कि कल सबकी कटाई हो सकती है। आज 20 शेयर गिरे हुए थे, 30 शेयर सॉरी 20 शेयर बढ़े हुए थे और 30 शेयर गिरे हुए थे, यानी मूड माहौल खतरे का सा ही नज़र आ रहा है। अब जरा सा देख लेते हैं फियर फैक्टर। तो मार्केट मूड में अच्छा खासा डिक्लाइन आया, जो दो दिन से ग्रीड का मार्केट मूड था आज फियर में चला गया, तो भय पैदा करने की स्थिति में बाजार है।
और आपका यूएस डॉलर इंडेक्स अभी 104 के पार है, नेगेटिव है। क्रूड बढ़ के छियालीस, छियासी के पार गया है, नेगेटिव है। रुपया तिरासी से काफ़ी ऊपर है, नेगेटिव है। और ये भी 4.2 से ऊपर है, 4.3 से नीचे है, थोड़ा नेगेटिव है। पर अंतर्राष्ट्रीय इंडिकेटर में कोई मज़ेदारी नहीं है। हालांकि आज डीआईज ने एक हैरानी की बात करी है कि बहुत बड़ी खरीदारी करी है आज डीआईज ने, 5024 करोड़ की। कई बार मुझे लगता है मेरे ऊपर तो डीआई का साया आ गया है जहाँ तक कैश सेगमेंट की खरीदारी है, और जहाँ फ्यूचर का काम है वो एफ आईज का है, क्योंकि डीआईज तो करते नहीं। एफ आईज ने कैश सेगमेंट में आज ना के बराबर खरीदारी करी है, इंडेक्स फ्यूचर बेचे हैं, स्टॉक फ्यूचर खरीदे, जिसके चलते थोड़ी सी नेट खरीदारी आई है। तो ओवरऑल बाजार आज खरीदारी कर रहा है, फिर भी बाजार गिरा है। इसका मतलब रिटेल सेगमेंट में माल बिकाया है, यानी रिटेलर्स के मन में आज फियर ज़्यादा था। अब डीआईज की, एफ आईज की जो लॉन्ग है इंडेक्स में काफ़ी रीजनेबल है, 33। स्टॉक्स में थोड़ी मैं हायर साइड पे कहूँगा रिलेटिवली। अब आज इंडेक्स देखिए सारे क्षेत्र के, निफ्टी 50 गिरा हुआ है, निफ्टी बैंक गिरा हुआ है, निफ्टी 100 गिरा हुआ है, बस इसके अलावा सारे हरे में। और इंडिया विक्स भी आज चढ़ा है, जिसका मतलब वोलेटिलिटी आज बढ़ी है। आज मैं बाद में बात देख रहा था, बाजार में ना शेयरों के रेट नीचे आ गए और पुट्टों के प्रीमियम भी गिर गए थे। मैं बड़ा हैरान था कि ये क्या हो रहा है। और मेरा इंडेक्स आज अच्छी खासी हरियाली में पॉइंट टू सेवन परसेंट बढ़ के मेरा पोर्टफोलियो बढ़ा है। दूसरे फ़ोन जो मैडम का है वो तो वीडियो बना रहा है, उस पर तो देख नहीं पाऊंगा, पर इसमें पॉइंट टू सेवन की बढ़त है, जो अपने आप में एक संकेत है कि बाजार का मूड ब्रॉड बेस ठीक है। अब अगर हम बात करें बाजार के अंदर एडवांस डिक्लाइन की, तो आज 707 शेयर बढ़े हुए थे, 1523 घटे हुए थे। तो एडवांस डिक्लाइन रेशियो जो था वो वन इस टू टू से बेकार था। भाग रहा था doctor Lal path for a change, InterGlobe aviation, Hind copper और मैक्स फाइनेंशियल्स। गिरने वालों में जो सबसे आगे थे भारती एयरटेल, बहुत बढ़िया शेयर है पर मरा पड़ा था। आइशर मोटर, पावर ग्रिड और पता नहीं जाते जाते जी एंटरटेनमेंट को क्या हो गया, सारा दिन तो ठीक था, जाते जाते मर गया। इसकी एक पुट बेची हुई है जो इन द मनी होगी, उसमें अच्छा खासा नुकसान है। इस वाले की हमने चर्चा कर ली है। आज जो मज़ेदार मैंने देखा वो बजाज फाइनेंस बहुत बढ़िया था। Hindalco, Britannia, Adani port, Larsen, NTPC, BPCL सब भागे हुए थे, पर जो मज़ेदार तेज़ी थी आज वो बजाज फाइनेंस में थी। गिरावट में सबसे आगे पावर ग्रिड, फिर आइशर मोटर, फिर Bharti Airtel, Wipro, Kotak Mahindra, HDFC bank, Divi's lab, ये सब मरे पड़े थे। एचडीएफसी बैंक वापस काफ़ी नीचे आ गया। अब कल एचडीएफसी बैंक का फिर टेस्ट हो सकता है, क्योंकि कल क्या निफ्टी बैंक की एक्सपायरी है। अगर निफ्टी बैंक को अच्छा मारना है तो एचडीएफसी बैंक के लिए गाना गाना पड़ेगा, मेरा सहारा है तू गिराने के लिए साथिया, बैंक निफ्टी को गिरा दे, लोगों को तू लुटवा दे, मेरा सहारा है तू। तो बैंक निफ्टी का सहारा H D F C bank है, यही कल लोगों को लुटवा सकता है। हालांकि मैंने आज इसकी एक पुट बेची सोच समझ के। अब मैं सोच रहा हूँ H D F C bank के दस लॉट नहीं है, दस कर ही लूँ इसके। आपकी क्या राय है कमेंट में बताइए। बड़े दिन से H D F C bank से दुखी आ गया हूँ मैं। जब तक मुझे लग रहा है मैं दस लॉट नहीं लूँगा ये चलेगा नहीं। आपकी क्या राय है? ऐसे मेरे मन में विचार उल्टे सीधे आते रहते हैं। बाकी प्रभु का आशीर्वाद है, प्रभु की कृपा है, वो ही कुछ विचार डालते हैं इस दिमाग में। तो ये तो सारी कहानी होगी। अब कैंडल स्टिक चार्ट पे देखिए, तीन दिन से लगातार हरी कैंडलें बन रही हैं। हरी कैंडल का मतलब होता है जहां बाजार खुला था उससे ऊपर बंद हुआ है। हालांकि आज की कैंडल की कमी यह है कि आज इस कैंडल ने फिर 50 डेज मूविंग एवरेज को टच किया है। वैसे तो ये 50 डेज मूविंग एवरेज के ऊपर बंद हुई है, ठीक है। बोलिंजर बैंड लोअर हाफ में है, ये बुरा है। और बियरिश क्रॉसओवर कम होता जा रहा है, ये अच्छा है। आरएसआई गिरा है, ये बुरा है। तो यानी अगर हम बात करें Technical Analysis की, बोलिंजर बैंड पे ख़राब है, कैंडल अपने आप में ख़राब है, मूविंग एवरेज पे ठीक है, एमएसीडी पे इम्प्रूवमेंट है पर ख़राब है, आरएसआई पे ख़राब है। तो यानी मिले जुले से संकेत हैं। कुछ टेक्निकल फैक्टर्स कुछ कह रहे हैं, कुछ कह रहे हैं, पर ये बोलिंजर बैंड नीचे मुड़ गया, ये एक अच्छा चिन्ह नहीं है। ऊपर वाला तो फ्लैट हो रहा है, नीचे मुड़ गया है, यानी ये कमजोरी की तरफ इशारा कर रहा है। अब कल तो नहीं, परसों एक्सपायरी है निफ्टी फिफ्टी की, और आज आप देखिए बाईस हज़ार पे बाजार बंद हुआ, बाईस हज़ार पे कॉल राइटिंग हल्की बढ़ी है, पुट राइटर्स बहुत ज़्यादा है। यानी पुट राइटर्स लड़ने को तैयार हैं, मरने को तैयार हैं, कह रहे हैं बाईस हज़ार से नीचे नहीं जाने दूंगा। और कॉल राइटर्स बाईस हज़ार पाँच सौ पे बहुत ज़्यादा हैं, पुट राइटर्स कम है, वो कह रहे हैं तुझे बाईस हज़ार पाँच सौ से ऊपर नहीं जाने दूंगा। अगर तो ऑपरेटर ने कॉले पुट्टे दोनों लिखी है ना, तो इसी में घुमाता रहेगा, बाईस और बाईस पाँच सौ के बीच सबकी एक्सपायर करा देगा, और ये भी बड़ी संभावना है। बाकी एक जलजला भी आ सकता है, बाकी सारा महीना जलजला रहा ही है, इसलिए क्या कह सकते हैं। पीसीआर में बड़ी गिरावट है, यानी ये कमजोरी की तरफ संकेत कर रहा है, यानी दबा के कॉल राइटिंग हुई है, संकेत कमजोरी की तरफ कर रहा है पीसीआर। लेकिन जब ऑपरेटर ऐसे करता है तो उल्टा भी कर देता है, तो तैयारी तो दोनों तरफ ही करनी पड़ेगी। निफ्टी बैंक आधा परसेंट गिरकर बंद हुआ, छियालीस हज़ार आठ सौ तिरसठ पे बंद हुआ था, आज खुलता है छियालीस हज़ार पाँच सौ बावन पर। सो आप खुलते ही आज का हाई बनाता है छियालीस हज़ार सात सौ अट्ठाईस का, टिक नहीं पाता, टुल्लू पुल्लू होके गिरता है, फिर स्टेबल रहता है, चढ़ता है, फिर ज़्यादा गिरता है, फिर ज़्यादा गिरता है। अल्टीमेटली आखिरी क्षणों के आसपास छियालीस हज़ार पाँच सौ उनतीस का बॉटम बनाकर हल्का सा रिकवर होके छियालीस हज़ार छः सौ पर बंद होता है। दो सौ तिरसठ पॉइंट गिरकर पॉइंट फाइव सिक्स परसेंट की गिरावट के साथ अपनी नाक कटवाता है, बेशर्मों की तरह चला जाता है।
आज बचाने वाले जो शेयर थे हल्के फुल्के थे, जैसे PNB, Axis bank, bank of Baroda, IndusInd bank, Federal bank. Bandhan bank तो कह रहा है मैं ना बढ़ूंगा ना घटूंगा। और जो बैंड बजवा रहे थे वो दिग्गज शेयर थे। आज जिसकी कहते हैं लुंगी खुली है, एक तो है कोटक महिंद्रा और एक एच डी एफ सी बैंक, ऐसे नाड़ा खींच दिया और खटक से पजामा गिर गया, ये हालत था। एस बी आई भी गिरा, आई सी आई सी भी गिरा, I D F C first भी गिरा, ए you small finance भी गिरा, यानी दिग्गज बैंक ज़्यादा गिरे, साथ में थोड़े बहुत। अब इसकी तीन कैंडल देखो कितनी बेशर्मों की तरह नीचे की तरफ का ट्रेंड बना रही है। तो निफ्टी बैंक कमज़ोर है कैंडल स्टिक चार्ट पे, मूविंग एवरेज पे ठीक है, एमएसीडी चार्ट पे बियरिश क्रॉसओवर पर कमज़ोर हुआ है, आरएसआई गिरा है, यानी इसका भी निफ्टी फिफ्टी हवाला हालत है। पर एक खास बात है, कल निफ्टी बैंक की एक्सपायरी है। मैंने इसकी चर्चा शुरू में भी कर ली ना, निफ्टी बैंक की एक्सपायरी की बात शुरू में भी की है मैंने। तो कल इसकी एक्सपायरी है, कल इसमें कांड हो सकता है क्योंकि ऑपरेटर के पास एक दिन है परसों का, तब वो इसको रिवर्स कर सकता है और निफ्टी फिफ्टी के साथ खेल सकता है। तो ऑपरेटर को मज़ा आएगा, ये बारह शेयर मिल गए उसको पंगा लेने के लिए। कहते हैं पंगा ले लेना है पंगा, तो पंगा लेने के लिए इसको बारह शेयर मिल चुके हैं। आज छियालीस छः सौ बाजार बंद हुआ, छियालीस पाँच सौ पे देखो कॉल राइटिंग बढ़ी है, पुट राइटिंग पर कॉल राइटिंग से डबल से भी ज़्यादा है, पर बड़ी वाली इससे भी ज़्यादा पुट राइटिंग जो है वो छियालीस हज़ार पे है। तो छियालीस हज़ार पे तो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, इसके नीचे लगता नहीं है बाजार जल्दी जल्दी कल जाएगा। सैंतालीस हज़ार पे आपकी कॉल राइटिंग बढ़ी है, पुट राइटिंग घटी है, तो छियालीस हज़ार से सैंतालीस हज़ार की रेंज कल के लिए बनती है। पर ऑपरेटर ने किसी एक तरफ का अगर माल बेचा हुआ है तो फिर वो कांड कर सकता है, एक तरफ का खरीद लिया एक तरफ का बेच दिया तो कल फिर कांड हो जाएगा, कांड बैंड बजा देगा। तो ये तो देखो ऑपरेटर की कहानी है। मैक्सिमम पेन सैंतालीस हज़ार पे है, कोई भी इशारा नहीं मिल रहा है। आरएसआई में गिरावट है और पीसीआर में, पीसीआर की गिरावट दोनों तरफ इशारा कर रही है बाजार में कमजोरी है, पर ये रिवर्स भी हो सकता है, आखिरी दिन ऑपरेटर रिवर्स कर दे। आज प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से, आपकी शुभकामनाओं से करीबन ढाई लाख का प्रॉफिट कमाया। छः तो रोल ओवर कर लिए, एक स्टॉक स्क्वायर ऑफ कर लिया, छः ऑप्शन स्क्वायर ऑफ कर लिए, एक एग्रेसिव पुट स्क्वायर ऑफ बेची, एक एग्रेसिव कॉल बेची, दो सेफ पुट बेची, सात नई पोजीशनें बनाई। अब आप देखिए H D F C A M C के मैंने एक फ्यूचर को आज बेचा, ये मेरे पास पाँच लॉट पड़े थे, इसको बटा पाँच करोगे, पाँच ही कहते हैं ना, बटा पाँच है, तो वन बाई फिफ्थ का लगभग बीस हज़ार का प्रॉफिट हुआ इसमें। फिर मैंने ये कुछ सौदे स्क्वायर ऑफ किए थे, इसके टाटा मे के फ्यूचर में प्रॉफिट हुआ, ये मैंने फ्यूचर शॉर्ट किया था, बाय कर लिया, पुट मैंने स्क्वायर ऑफ कर दी। हालांकि मैंने चार रुपये पचास पैसे पे करी, ना की होती तो साठ पैसे के हिसाब से तीन लॉट थे, ढाई हज़ार का और मुनाफा होता, पर ठीक है। एस बी I card के फ्यूचर को मैंने रोल ओवर किया था और अशोक लेलैंड की एक कॉल को स्क्वायर ऑफ किया। टाटा मोटर के मैंने फ्यूचर जब शॉर्ट को प्लस किया ना, बाय करके स्क्वायर ऑफ किया, फिर मैं 600 शेयर बेच दिया। हालांकि मेरा टारगेट था हज़ार शेयर बेचने का, पर रेट मुझे मिला नहीं फेवरेबल, तो मैंने 600 ही बेचे नाइन एट्टी नाइन रुपीज़ के हिसाब से। और इसमें मुझे करीबन मेरी कॉस्ट इसकी छः सौ दस रुपये, तो अगर इसमें से छः सौ दस माइनस करोगे और छः सौ से मल्टीप्लाई करोगे तो लगभग दो लाख सत्ताईस हज़ार तीन सौ का ठीक ठाक सा अच्छा मुनाफा आ गया। अब सबको मिलाते हैं तो फिर जो मैंने आपको बताया वो रहा। हिंदुस्तान यूनिलीवर की एक मैंने पुट स्क्वायर ऑफ की, उसमें नुकसान हुआ, फिर दो सौ शेयर मैंने खरीद लिए। इस तरह से मैं ना अपनी रिस्क मैनेज करता हूँ, कैश मैनेजमेंट। अब एक्चुअली मैंने टाटा मोटर बेचे क्योंकि उसका फ्यूचर मैंने प्लस किया था, तो टाटा मोटर बेच दिए, वहाँ से कैश रिलीज हो गया। उस कैश से फिर मैंने हिंदुस्तान यूनिलीवर खरीदे। तो ये था एक एग्जाम्पल कैश मैनेजमेंट का। यही मैं अपनी वीडियोस के द्वारा और डेमोस के द्वारा बच्चों को सिखाता हूँ कि किस तरह से जब मैं फंस जाता हूँ तो मैं अपनी पोजीशनों को मैनेज करता हूँ। अगर आप भी ये सब सीखना चाहें, क्योंकि मैं टिप नहीं देता, मेरा मानना है जिसने ली टिप उसकी भी टिप, आप मेरे से पूछ भी लेंगे तो मैं यही कहता हूँ अपने रिस्क एपेटाइट से काम करिए। अगर आप ये सब बातें सीखना चाहते हैं जिसका मैं वीडियोज़ और डेमो से समझाता हूँ, तो आप मेरे स्टूडेंट बन सकते हैं। व्हाट्सएप के फ़ोन नंबर है सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर, seventy eleven three twenty three zero double seven पर अगर आप सीखने के हिसाब से आ रहे हैं तो आइए, टिप के हिसाब से आ रहे हैं तो कोई आने का फ़ायदा नहीं। यूट्यूब पे भी स्टूडेंट बन सकते हैं मेंबरशिप सेक्शन में जाकर। DMAT Account खुलवाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या मेरी टीम को कॉल करिए सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर, seventy eleven three twenty three zero double seven. इसके अलावा अब मेरे Telegram channel जो कि एक बिल्कुल educational channel है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ साथ bye, God bless you, happy investing, और आप स्टॉक मार्केट के बेताज बादशाह बने।